सोमालिया देश के अंदर मोगादिशु नाम की एक जेल है, जिसको यातना देने के लिए, प्रताड़ित करने के लिए सबसे बड़ा भयावह अड्डा माना जाता है। उस जेल के अंदर लोगों के साथ ऐसा व्यवहार किया जाता है कि लोग उस जेल में जाने के नाम पर ही कांपने लगते हैं। उस जेल के अंदर जेल का जो जेलर होता है, वह एक अलबीरा नाम की लड़की के साथ भयानक तरीके से उसको यातना दे रहा है, कौड़े मार रहा है और उसके साथ ज़बरदस्ती वह संबंध बनाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वह मना कर रही होती है, लेकिन वह उसको बुरी तरह से पीट रहा होता है। दोस्तों, यह जेल बड़ी भयावह है। उस जेलर का नाम होता है डलास। काला जेलर होता है, काला सांड के जैसा होता है। मॉस्को की रहने वाली चार लड़कियाँ हैं। मॉस्को की रहने वाली चार लड़कियाँ हैं जो कि ड्रग्स के केस में गिरफ्तार हुई हैं और उन लड़कियों को सोमालिया की जेल मोगादिशु जेल में भेज दिया जाता है। उस जेल के जेलर का नाम डलास होता है। डलास ने उन चारों को देखा तो उनके ऊपर वह मोहित हो जाता है, उनकी सुंदरता के ऊपर मर मिटता है और उन सारी औरतों के कपड़े उतरवाता है सारी लड़कियों के और निर्वस्त्र करके उनको डलास के पूरे जेल में कौड़े मारता हुआ घुमाता है। और फिर उसके बाद डलास उनमें से एक मोना नाम की लड़की को शराब पिलाता है बिठा करके और उसके कपड़े तो उतरे ही हुए थे, उसके साथ ज़बरदस्ती संबंध बनाने लगता है। बुरी तरह से संबंध बनाने के बाद मोना चीखती है, चिल्लाती है। बाकी तीन लड़कियाँ जैसा न, सारा नज़ारा वहीं पर देख रही होती हैं। मोना विरोध करती है लेकिन डलास मानता नहीं है और अब मोना बेहोश हो जाती है। जैसे मोना बेहोश होती है तो वह वहसी डलास दूसरी लड़की की तरफ इशारा करता है और उसको बुलाता है, लेकिन दूसरी लड़की उसके पास आने से मना कर देती है। तो वह तुरंत रिवॉल्वर निकालता है और दूसरी लड़की को गोली मार देता है। अब बाकी की दो लड़कियां बची थी, वह घबरा जाती हैं और उनसे कहता है कि कल तुम्हारी बारी है और अब फिलहाल तुम बैली डांस करो, मैं डांस देखना चाहता हूँ। वह दोनों लड़कियां नाचती हैं, डांस करती हैं और उसका रात भर मनोरंजन करती हैं और दूसरे दिन उनकी बारी थी। अब दोस्तों 1 मार्च 2009 की बात है। 1 मार्च 2009 को उज्बेकिस्तान की रहने वाली एक सारा नाम की लड़की अपने फ्रेंड के साथ सोमालिया जाती है। वह एनजीओ चलाती है और एनजीओ चलाने में उनका काम ये होता है कि गरीब देशों की जर्नी यात्रा की जाए और वहाँ पर जो बच्चे हैं गरीब, उनके ऊपर रिसर्च की जाए। तो यह दोनों सहेलियाँ सोमालिया पहुँच जाती हैं और सारा सोमालिया पहुँचने के बाद सारा को पता चलता है कि यहाँ की एक जेल है मोगादिशु, वह यातनाओं का एक तरह से कोहल कोलाहल है, वहाँ पर यातना बुरी तरह से दी जाती हैं। तो सारा सोमालिया वहाँ के जेलर डब्बा से डलास से इंटरव्यू करना चाहती है। तो डलास का इंटरव्यू लेने के लिए सारा वहाँ पर पहुँच जाती है। डलास का इंटरव्यू अरेंजमेंट कराया जाता है। डलास का दिल अब सारा के ऊपर आ जाता है जो इंटरव्यू लेने के लिए आई थी। अब डलास उसकी तरफ देखता है, इंटरव्यू देता रहता है और जब इंटरव्यू खत्म हो जाता है तो एक पुलिस वाले को अपने पास डलास बुलाता है और उसके कान में न जाने क्या कह देता है।
चुपके से। अब जो सारा थी इंटरव्यू लेने के बाद वह पहले तो बाज़ार में इधर उधर घूमती है और भी कुछ सूचना इकट्ठी करती है। उसके बाद वहाँ पर उसने एक होटल बुक किया हुआ था, उसमें अपने कमरे में जाकर सस्ताने लगती है। इधर दोस्तों रात जैसी होती है तो रात को उस होटल के अंदर रेड पड़ती है, पुलिस रेड, और रेड पड़ने के बाद उस सारा के कमरे में ड्रग्स मिलती है। दोस्तों ये सीधी सादी रची गई प्लानिंग थी। सारा के कमरे में ड्रग्स उस आ, काला जेलर, काले जेलर ने जो सांड जेलर था डलास ने रखवाई थी, क्योंकि उसका दिल उस पर आ चुका था, बेशक वह विदेशी महिला थी। ड्रग्स के केस में सारा को अरेस्ट कर लिया जाता है और उसी जेल में डाल दिया जाता है। वहाँ पर दोस्तों वह जो डलास क्रूर तरीके से सारा के साथ संबंध बनाता है, वह चीखती है, चिल्लाती है, लेकिन कोई भी वहाँ पर उसकी सुनने वाला नहीं था। अब सारा वहीं पर रहने लगती है, उसके साथ रेप होता है, बुरी तरीके से उसका जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। सारा की दोस्त जो दूसरी साइड पर गई थी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने के लिए, वह जब सारा से कांटेक्ट करती है, सारा नहीं मिलती है, तो उसको पता चलता है होटल के द्वारा कि उसकी फ्रेंड को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया गया है ड्रग्स के केस में। तो सारा की दोस्त जेल में उससे मिलने के लिए जाती है, तो सारा जैसी अपनी दोस्त को देखती है तो रोने लगती है और कहती है कि उसे ज़बरदस्ती फंसाया गया है, उसके साथ क्रूर व्यवहार किया जाता है। और वह अपनी सहेली से कहती है कि तुम ऐसा करो, उज्बेकिस्तान हाई कमीशन के पास जाओ और वहाँ पर सारी घटना बताओ। तो दोस्तों अब जो सहेली होती है उज्बेकिस्तान के हाई कमीशन के पास जाती है, वह एक्शन लेते हैं तुरंत और चार महीने तक जांच चलती है। जांच के बाद जो डेलर, जेलर डलास होता है काला सांड, उसको दोषी पाया जाता है और उसको पद से हटाया जाता है और सारा को उस जेल में से बाहर निकाला जाता है। तो इस तरह से कुछ लोग तो बिना मतलब के ही फंस जाते हैं। धरती के ऊपर आज भी ऐसे ऐसे केंद्र हैं जो आप हॉलीवुड फिल्मों में देखते होंगे, लोगों से गुलामी करवाते हैं, जंजीरों में बांध कर रखते हैं, जेलों में डाल देते हैं, खाना भी नहीं देते हैं। ऐसे देश आज भी हैं। सोमालिया जैसा देश है, साउथ कोरिया है, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा यातनाएं दी जाती हैं लोगों को। तो इस तरह के बहुत सारे देश हैं जिनकी अभी हमें जानकारी भी नहीं है और वहाँ पर ऐसी क्रूरता से लोगों के साथ लोग व्यवहार किया जाता है। तो दोस्तों सावधान रहें, किसी भी नए काम में पैर डालने से पहले पहले उसकी जांच पड़ताल कर लें। सारा को उस जेलर का इंटरव्यू लेने के लिए जाना ही नहीं था, क्योंकि वह क्रूर और वहशी था। आप यहाँ पर जो भी कुछ कहना चाहते हैं इस घटना के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगला प्रोग्राम जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।